नमस्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप सभी लोग मैं हूँ आपका दोस्त आदित्य और आपका स्वागत है इंडियान रेल पैसेंजर में तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे दुरंतु एक्स्प्रेस जो हावडा से चल कर न्यू देली तक जाती है ये दो मेट्रो सिटी को जोड़ती है हावडा से न्यू देली हावडा जो वेस्ट कॉलकता के पास में है और न्यू देली जो इंडिया के कैपिटल को जोड़ती है तू मेट्रो सिटी को जोड़ती है तो आज हम लोग बात करेंगे 12273 अप हावडा से न्यू देली तक दुरंतो तो दोस्तों दु दूर जैसे की हावडा से न्यू देली दूर है तो उसको हम लोग उसको जल्दी पहुंचाने का ये तावा करती है कि ये जल्दी पहुंचा ये इसका नाम रखा गया है दुरंतो के तो चलिए देशन करते हैं शुरू कर देते हैं तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं हमारा हावडा न्यू देली दुरंतु एक्सप्रेस जो जिसकी गड़ी सक्किया है एक दो दो आठ साथ तीन तो दोस्तों इसकी आपको मिलती है इसके आपको मिलती है कि स्लीपर के मिनमन इसके मिनमं आपको 940 रुपए लगते हैं और थर्ड एसी के 2312 रुपय और सेकेंड एसी के तीन हजार एक और 3145्याद के आपको 5 5174 के रूपीज आपको मिलते हैं तो दोस्तो है नहीं पे देखी सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूं तो दोस्तों चलिए अब इसकी इंफॉर्मिशन बढब माउला तो तो यह हम लोग को इस ट्रेलवे ने इसके रिक जोन सेर होते हैं इस ट्रेलवे से और यह एक दुरंतो एक्सप्रेस है यह अपना टोटल टाइम कवर करती है सेवेंटीन आवर फॉर्टी मिनिट इसके बस चारी हॉल्ट से पूरा टोटल डिस्टेंस कवर करती है 1451 किलोमेटर जो इसके एवरेज स्पीड है 82 किलोमेटर पर आवर और यह मैक्सिबन पर स्पीड चलती है 120 किलोमेटर आवर बिटूइन जा धानकुनी एं माराइपद तो दोस्तों इसके लेटेस्ट न्यूज आई है कि 12273 अब विल डिवाटेट टू रन वाया जेसीडी पटना फ्रम हावडा एंड डाउन विल डिवाट तो पटना जे एमसी न्यूडेली एंड एसी थ्रीयर कोचस फ्रम तो इसके अमनों यह की गए है कि अब जेसीडी से पटना फ्रम हावडा होकर हावडा से जब यह चलती है तो यह जेसीडी और पटना होके यह दिली जाएगी तो चलिए देखते हैं इसका यह तो यह इसका इसके इसको वोट्स मिलते है 197 वोट्स और इसके रेटिंग है 3.7 इसके क्लीनेस बहुत ही अच्छी है और पंच्व इंग्रेल रन हुआ था फ्राइडे अपरिल 2 तरीक को 2010 में तो इसमें आपको पेंटरिक पैंटरी केटरिंग भी मिलते हैं जिसमें आपको ओंबोर्ड केटरिंग और हावडा वैब 7 भी लगता है और हावडा वैब 4 भी लगता है तो इसके फर्स्ट टॉपेज है यह अपना फर्स्ट एरविंग से चलती है इसके बाद होगे हावडा जंक्छन जो 12.45 में खुलती है इसके बाद यह सीधा इसके बाद धनवाद जंक्छन में पहुंचती हैu जहां पि दो फेर के 33-33 में पहुंचती है 358 पे यहां से खुल जाती है यहां पि यह हट्या ब्रदमन पैसिंजर वाय जो होकर इसके साथ जि दिइंग होती है इसके गया जंक्शन में पहुंचती है जो जो छे बच 6.25 में पहुंचती है और 6.30 मिनिट पहुंचती है तो दोस्तों हम लोग को जो लेटेस्ट न्यूज में आया था कि हम ये ये जेसीडी और पटना होके ये न्यू देली जाएगी और ये अब इसके नॉर्मल रूट थी जो धनवाद गया मुगल सराय होके जाए तो यहां पर ये 458 किलोमीटर का जर्णी रिताय करता है इसके बाद ये मुगल सराय जंक्शन में पहुंचता है जहां पर ये जहां पर ये 845 में पहुंचता है और 855 में खुल जाता है यहां इसके बाद ये कानपूल सेंटरल में पहुंचता है जहां पर ये 12 बचकर 5 मिड़े पर पहुंचता है और 12 बचकर 55 मिड़े पर खुल जा यहां पर यह अपना एक हजार एक हजार दस किलो मीटर का जर्णी तैय करता है यहां पर इसके साथ आनंद विया टर्मिनल गोरकपूर हमसफर एक्सप्रेस वाया बारिनी और वह जिंग करती है इसके बाद इसका सीध डेस्टिनेशन आ जाता है नॉर्थ रेलवे न्यू देल जर्णी जंक्शन जहां पर यह 6 बचकर 25 में पर पहुंचती है तो यहां पर यह 1450 किलो मीटर का जर्णी तैय करता है तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दें और बैल आइकन को भी क्लिक करता है ऐसी इन्फ ब्लस्यू थैंक्स फवाचिं मैं वीडियो